हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का welcome and स्वागत है। उम्मीद है आप सभी लोग बेहतर होंगे। कई सवाल थे सीटेट की उत्तर कुंजी से लेकर सीटेट के रिजल्ट को लेकर, तो आज हम इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो चलिए हम लोग जानते हैं आप लोगों के क्या-क्या सवाल थे और उनके क्या-क्या जवाब हो सकते हैं। सबसे पहले कुछ छात्रों ने हमें व्हाट्सएप के माध्यम से ये मैसेज भेजा था कि जो सीटेट की उत्तर कुंजी इस बार आई है और उन्होंने कहा कि जब हमने कई ऑनलाइन कोचिंग संस्थानों की जो उत्तर कुंजी थी उससे मिलाया तो हमारे 90 से लेकर चौरानवे पंचानवे बन रहे थे, जबकि जब आधिकारिक उत्तर कुंजी सीबीएसई की तरफ से जारी की गई तो 8 से 10 अंक कम कर दिए गए। तो ऐसे में कितने अंक बढ़ने की संभावना है और क्या रिजल्ट जो है, जो उत्तर कुंजी है, जो चैलेंज किया जाएगा उसके बाद क्या-क्या संभावनाएं बनती हैं। तो आपको बता दें पिछले कई वर्षों से हमने सीटेट के जो एग्जाम होते हैं उनका जो पैटर्न होता है, उत्तर कुंजी चैलेंज के बाद जो दूसरी उत्तर कुंजी आती है या कहें कि उत्तर कुंजी के साथ परिणाम आता है, उसमें कितने अंकों का फर्क पड़ता है। तो आपको बता दें कि जो आपकी उत्तर कुंजी है वो 7 तारीख को जारी की गई थी, जैसा कि आप लोगों को ये दिख रहा होगा नोटिफिकेशन में, आप लोगों को मालूम होगा। लेकिन एक चीज इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण ये है कि जो लोग कह रहे हैं कि 8 से 10 अंक आपकी उत्तर कुंजी में जो ऑनलाइन कोचिंग संस्थानों से आपने उत्तर कुंजी मिलाई है और जो आधिकारिक उत्तर कुंजी है, इसमें 8 से 10 अंक अगर आपके कम हो रहे हैं तो क्या इतने अंक बढ़ जाएंगे? तो बिल्कुल भी नहीं। आपको बता दें सीबीएसई की तरफ से जो भी उत्तर कुंजी जारी की जाती है और उसके बाद जो फाइनल उत्तर कुंजी आती है जिसके साथ आपका रिजल्ट भी जारी होता है, उसमें अधिकतम 2 से 3 अंक के बढ़ने की संभावना होती है। और आपको बता दें मैक्सिमम ये देखा गया है कि अधिकतम 2 अंक ही बढ़े हैं, कभी-कभी 1 अंक ही बढ़ता है। तो अगर आप 8 से 10 अंक आपके कम हैं और आपको ऐसा किसी ने कहा है कि 8 से 10 अंक कम होने के बाद भी आपके जो अंक हैं वो बढ़ जाएंगे, 8 से 10 अंक बोनस अंक मिल जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता। सीटेट कभी भी जो भी उत्तर कुंजी जारी करता है वो बहुत सोच समझ के जारी करता है और उत्तर कुंजी चैलेंज करने के बाद जो दूसरी या कहें फाइनल उत्तर कुंजी आती है उसमें ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता है। और ये सीटेट का पहली बार नहीं है, ये कई बार लगातार देखा गया है। पिछले कई वर्षों से जो एग्जाम हो रहे हैं उन सभी एग्जामों को हमने देखा है, पिछले 5 से 6 वर्षों से हम सीटेट के एग्जाम को देख रहे हैं। और जो उत्तर कुंजी चैलेंज के करने के बाद जो उत्तर कुंजी आती है उसमें जो देखा गया है उसमें मैक्सिमम 2 या एक बार 3 अंक बढ़े थे, नहीं तो 2 और 1 अंक। तो 1-2 अंक का अगर आपको फासला दिख रहा है और 1-2 अंक से आप फेल हो रहे हैं तो संभावना है कि आप पास हो सकते हैं। लेकिन अगर आप 5 से 10 अंक तक आपका अंतर है तो आप ये मानिएगा कि इतना बड़ा बदलाव सीटेट की फाइनल उत्तर कुंजी में देखने को नहीं मिलता है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगर आपसे कोई कहता है कि ये बढ़ जाएंगी तो वो बिल्कुल गलत बोल रहा है, झूठ बोल रहा है। अभी तक ऐसा कभी भी सीबीएसई की तरफ से नहीं किया गया है। दूसरी बात यह है कि जो उत्तर कुंजी है उसको चैलेंज करने के लिए आपको समय दिया गया है 7 तारीख से 10 तारीख के बीच।
तो सात तारीख से दस तारीख के बीच आप चैलेंज कर सकते हैं और इस जो चैलेंज करना होगा उसके लिए एक हज़ार का शुल्क भी निर्धारित किया गया है, जैसा कि आपको मालूम होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको मालूम होंगी, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो सीटेट का रिजल्ट आया है कब तक आएगा, क्योंकि बिहार सरकार ने अपनी शिक्षक भर्ती की जो डेट है उसको घोषित कर दी है और आवेदन की तिथियां भी घोषित कर दी गई हैं। तो आपको बता दें 30 से 35 दिन का वक्त लगता है। 30 से 35 दिन से मतलब ये है कि जब आपका रिजल्ट जो आना होता है और जो परीक्षा होती है उसके बीच में जो गैप होता है 30 से 35 दिन होता है। पिछली बार जो हुआ था तो लगभग 35 दिन का वक्त लगा था और इस बार भी आप यही मान के चलिएगा तो 23 फरवरी आपका जो आप आवेदन करने की बीपीएससी टीआरई वन टीआरई थ्री जो परीक्षा होने वाली है उसमें जो आवेदन करने की तिथि है वो 23 फरवरी है और आपके जो परिणाम है वो 23 फरवरी से पहले आने की संभावना है इस बार। तो इस चीज़ के लिए आप परेशान मत होइएगा। जो भी सीटेट वाले अभ्यर्थी हैं वो बीपीएससी की जो एग्जाम होने वाली है उसमें आवेदन करने को उनको मौका मिलने की जो संभावना है बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है कि 21 तारीख को ये परीक्षा हुई थी और 21 को परीक्षा होने के बाद और ये जो आपका फरवरी का महीना है 23 तक का मौका दिया गया है, तो लगभग एक महीने से ज़्यादा का वक्त होगा। तो ऐसे में वो छात्र जो लगातार परेशान थे कि हम आवेदन कर पाएंगे कि नहीं, तब तक आपका परिणाम लगभग लगभग आ जाएगा, तो इसलिए आप ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। इसकी ज़्यादा से ज़्यादा यही संभावना है कि जो आपका रिजल्ट है वो तेईस तारीख से पहले ही सीबीएसई की तरफ से जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि सीबीएसई के ऊपर भी जो भर्तियां हैं उसको लेकर दबाव है, तो इसलिए रिजल्ट इस बार आपको जल्दी देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ को लेकर जो परेशान हो रहे थे कि क्या हम लोगों का रिजल्ट कब तक आएगा, तो तेईस फरवरी से पहले आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि दस तारीख तक आपको उत्तर कुंजी चैलेंज करने का समय दिया गया है। उत्तर कुंजी चैलेंज करने के बाद क्या होता है कि जो आपका रिजल्ट है वो रिजल्ट आपको आठ से दस दिन बाद आपको लगभग देखने को मिलने लगता है। तो उत्तर कुंजी दस तारीख के बाद चैलेंज जो तिथि है वो समाप्त हो जाएगी, तो लगभग आठ दस दिन बाद आपको रिजल्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो ये मान के चलिएगा लगभग बीस फरवरी तक आपको आपके परिणाम आपके हाथ में मिल जाएंगे। तो इसलिए आप लोगों को ये चीज़ को लेकर परेशान नहीं होना है कि हम आवेदन कर पाएंगे या नहीं। कोई सवाल आपका है तो कमेंट में पूछ सकते हैं, कोई सवाल हमसे छूट गया होगा तो भी हम आप कमेंट में पूछेगा, हम जवाब देने का पूरा प्रयास करेंगे। वीडियो को शेयर नहीं किया तो कर दीजिएगा और लाइक नहीं किया तो कर दीजिएगा, और चैनल पर नए मेहमान हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा होगा, जाके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में यहीं तक, फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।